नमस्कार दोस्तों, इस हफ्ते और इस वीडियो की शुरुआत से पहले नामदेव सिंह जी को फिर से बधाई, जो इस हफ्ते के गिव अवे विनर हैं, जिन्होंने मेरे विचार से पिछले 20 दिनों में बहुत ही मेहनत और शिद्दत से सब लोगों की हेल्प की है, उनके सवालों के जवाब दिए हैं, मेरे सवालों के जवाब भी कमेंट में दिए हैं, उनको पचास डॉलर ट्रांसफ़र किए जा चुके हैं। आप सबको होली मुबारक। और आज की वीडियो में दोस्तों मैं दो बड़े चार्ट्स के बारे में बात करूंगा, जिनमें से सेकंड वन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको बताएगा कि ऑल्ट कॉइन की जैसी हमने रैली पिछले हफ्तों में देखी, वैसी कम से कम दस रैलियां और अभी आनी बाकी हैं। चेहरे पिघला देने वाली रैली जिसके बारे में मैं बात करता हूं वो भी आनी बाकी है। तो इस चैनल से बने रहिए, जुड़े रहिए। समय से पहले, वक्त से आगे अच्छे ऑल्ट कॉइन्स और बिटकॉइन में साहस बनाए रखने के लिए आपको इस चैनल की ज़रूर ज़रूरत है, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India यानी कि हमारे हिंदी अनुवाद में आपका बेहद स्वागत है। कल की वीडियो में मैं आपको याद दिला दूं कि मैंने एक रेंज के बारे में बात की थी। कल की वीडियो में बिटकॉइन का प्राइस ऑरेंज बॉक्स के जस्ट ऊपर था, यानी कि करीब करीब चौंसठ हज़ार डॉलर, और आपको बताया गया था कि बिटकॉइन इस रेंज के अंदर रहेगा चौंसठ हज़ार से अड़सठ हज़ार चार सौ। हम ऑलमोस्ट अड़सठ हज़ार छू के आए हैं चौबीस घंटे के अंदर अंदर। ऐसा वक्तव्य पूरा होना I hope आप अप्रिशिएट करेंगे। किसी और चैनल पर आपको इतनी सटीकता से रेंज नहीं दी जाती है। अ, और मैं इस बात से काफ़ी खुश हूँ कि हमने रेंज का टॉप छू लिया, बट आपको याद दिला दूँ कि हम इसी रेंज में गुजरेंगे। इट इज़ नॉट ईजी कि हम इस रेंज को आसानी से ब्रेक करेंगे, क्योंकि ना हमारे पास कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है इस समय, ना बहुत ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ है। तो मैं फिर से दोहराऊंगा जो मैंने आपको कल की वीडियो में भी कहा था कि मैं लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म में बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ बिटकॉइन को लेकर, बट शॉर्ट टर्म में यानी कि खासकर ये जो हफ्ता है सोमवार से लेकर शुक्रवार का, थोड़ा सा हम वॉच आउट करेंगे और आपको सारे ट्रेंड्स के बारे में बताते रहेंगे। इस समय कोई ट्रेंड बनता हुआ हमें दिखाई दे नहीं, नहीं दे रहा, बट ऑल्ट कॉइन संबंधित बहुत बड़ा ट्रेंड एक हमें दिखाई दे रहा है, इथीरियम संबंधित और सभी ऑल्ट कॉइन संबंधित एक बड़ा ट्रेंड है, उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले पहला चार्ट है हमारे बिटकॉइन के प्राइस टारगेट के बारे में। कल मैंने एक व्यक्ति को कड़े हाथों लिया था जिसने एक लाख डॉलर के बिटकॉइन प्राइस पर सवाल किया था, तो मैं आपको यहाँ पर एक और चार्ट दिखाना चाहूँगा जहाँ पर नीचे स्टॉकेस्टिक आरएसआई है जिसका मिड लाइफ ये दो मंथली कैंडल्स हैं, मतलब एक कैंडल दो मंथ के इक्वल की है। और यहाँ पर जब two monthly long term, very long term chart में स्टॉकेस्टिक आरएसआई का मिड लेवल क्रॉस होता है, उसके बाद हमें असली बुल मार्केट दिखाई देती है। ऐसा मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। और यहाँ पर बॉलिंजर बैंड की स्क्वीज की भी बात होगी, तो यहाँ पर हम देखेंगे दो हज़ार बारह में पहला प्रदर्शन हुआ था स्टॉकेस्टिक आरएसआई मीडियन के बाद, उसके बाद बॉलिंजर बैंड स्क्वीज हो गया और फिर से हमने स्टॉकेस्टिक आरएसआई में मिड लेवल क्रॉस किया, बिल्कुल फिफ्टी लेवल या सिक्सटी लेवल जो भी लेवल है उसको क्रॉस किया। उसके बाद एक महाबुल मार्केट की शुरुआत हमें दो हज़ार पंद्रह सोलह में देखने को मिली। फिर बिटकॉइन का प्राइस जब डिप्रेशन में आया, उसके बाद हमने बॉलिंजर बैंड्स को स्क्वीज करना शुरू कर दिया, बॉलिंजर बैंड टाइट हो गए एकदम, और फिर से बॉलिंजर बैंड के टाइट होने के बाद, जब बॉलिंजर बैंड टाइट होते हैं तब तक बिटकॉइन का प्राइस अपने डिप्रेशन स्टेज में होता है। यहाँ पर फिर से हमने स्टॉकास्टिक आरएसआई को मिड लेवल क्रॉस किया और बिटकॉइन का महा बुल रैली वहाँ पर शुरू हो गया। हमने एक बड़ी बियर मार्केट खत्म की है। हमें पिछले चार महीनों में अच्छे साइन ऑफ डेवलपमेंट दिखाई दे रहा है, जिसके चलते स्टॉकास्टिक आरएसआई काफ़ी पंप होकर मिडिल लेवल पर आ गया है और बॉलिंजर बैंड भी ठीक उसी तरह से स्क्वीज हैं जैसी पिछली महाबुल मार्केट के स्टार्ट में हुए थे। और यहाँ पर स्टॉकास्टिक आरएसआई जैसे जैसे सौ की तरफ बढ़ेगा और हमारे बॉलिंजर बैंड का मुंह खुलेगा ऊपर प्राइस में, तो आप देखेंगे कि इतिहास अपने आप को यहाँ पर फिर से दोहराएगा और बिटकॉइन का प्राइस एक लाख, दो लाख या शायद तीन लाख डॉलर भी इस मार्केट में आ सकता है, जिसकी हमने आपको एस्टिमेट करीब करीब 2025 के अंत तक का दिया है। I think इस समय कोई भी एसेट 18 महीने में तीन गुना होने का दावा नहीं कर पाएगी, बल्कि पाँच गुना होने के यहाँ पर चांसेस हैं। तो इसलिए बिटकॉइन के लिए आपको बुलिश रहना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको ऑल्ट कॉइन्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट के बारे में बात बताई थी, उसके लिए आपको एक मिनट रुकना पड़ेगा। मैं यहाँ पर एक सेकंड बताना चाहूँगा, एक मिनट बताना चाहूँगा स्टॉक मार्केट के प्राइस के ऊपर, जहाँ पर मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ स्टॉक मार्केट को लेकर। क्यों? क्योंकि स्टॉक मार-, स्टॉक मार्केट जो है हमेशा रेट कट्स की अपेक्षा में काफ़ी ज़्यादा पंप करता है और इस समय S and P five hundred U S का स्टॉक मार्केट प्राइस डिस्कवरी की स्टेज पर है। प्राइस डिस्कवरी क्या होती है? जब आप एक ऑल टाइम हाई हिट कर लेते हैं, वैसे तो बिटकॉइन भी प्राइस डिस्कवरी की स्टेज में है, जब आप अपना ऑल टाइम हाई हिट कर लेते हैं तो आपका जो प्राइस टारगेट है वो अनलिमिटेड होता है। और स्टॉक मार्केट यहाँ पर खासकर S and P five hundred dozens of trillions of dollars की मार्केट है। मैं आपको एक सेकंड में चार्ट के साथ प्रूव करता हूँ कि कैसे स्टॉक, अ, कि S and P five hundred इस हफ्ते या आने वाले हफ्तों में काफ़ी ज़्यादा बुलिश, अ, होने के आसार है। बट आपको भूमिका बांधनी ज़्यादा ज़रूरी है कि स्टॉक मार्केट प्राइस डिस्कवरी में है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्टॉक मार्केट में मेरा फेवरेट पैटर्न बन रहा है, जो कि इसको हम बुल फ्लैग कहते हैं। अक्सर हमने बिटकॉइन में ऐसा बुल फ्लैग देखा है जो कंटिन्यूशन पैटर्न दिखाई देता है, जो बुल पेंडेंट या कहेंगे उसका पोल होता है, उसके बाद साइडवेज मूवमेंट थोड़ी सी कई बार लंबी चलती है। स्टॉक मार्केट ठीक उसी तरीके से चल रहा है, खासकर जब कि फेड ने मार्च 20 को ये कह दिया था कि वो 3 या 4 रेट कट इस साल करेंगे, आश्वासन दिया था। मेरे विचार से स्टॉक मार्केट का टारगेट हमारे पास तिरपन सौ के आसपास का होना चाहिए, तिरपन सौ के ऊपर का। आप सोचेंगे छोटा टारगेट है, बट स्टॉक मार्केट के लिए 10 पॉइंट्स भी ऊपर जाना यानी कि मार्केट बहुत ज़्यादा बुलिश है। तो I think हमें macro economic point of view से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सशक्त और सुदृढ़ भाव दिखाई दे रहे हैं और हमेशा स्टॉक मार्केट बाकी सभी किश्तियों को ऊपर उठाती है एक समुद्र की तरह। जी हाँ, मेरा ट्रेड जो है OKX पर कुछ ज़्यादा अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। मैं अभी भी OKX यूज़ कर रहा हूँ वीपीएन यूज़ करके। काफ़ी लोगों को मैंने पीछे ये सलाह दी थी कि अगर आपको OKX पे आपका हाथ बैठा हुआ है तो आप वीपीएन यूज़ करके कर सकते हैं कंटिन्यू, क्योंकि अब तो BYBIT को भी नोटिस मिल गया, BYBIT की भी ऐप भारतीय ऐप स्टोर से हट गई है। सो सो I think अभी भारतीयों के लिए खैर अच्छी खबर नहीं है, बट हमारे पास और भी तरीके हैं ट्रेड करने के, जिसके बारे में मैं आपको बताता रहूँगा। खैर वो ट्रेड इस समय दस हज़ार डॉलर के या फिर तेईस परसेंट के लॉस पर है, बट जैसा मेरा सिद्धांत है, प्रॉफिट है तो भी आपको दिखाया जाता है, लॉस है या लॉस बुक किया जाएगा तब भी आपको दिखाई दिखाया जाएगा। बल्कि इस, इस चैनल पर मैंने आपको रिकॉर्ड पचास लाख रुपए का लॉस भी लेते हुए पिछले साल दिखाया है, बजाय उसके इवन डिस्पाइट दैट हमने छः लाख सात लाख डॉलर का प्रॉफिट अभी तक इकट्ठा कर लिया है। आप भी अगर इसी स्ट्रैटेजी का हिस्सा बनना चाहते हैं, ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, तो OKX पर, BITGET पर, BYBIT पर अकाउंट बना लीजिए। और अभी आई थिंक हाई टाइम है कि आप एक वीपीएन भी इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन पे, जो ऑलमोस्ट सिंपल है यूज़ करने में, ज़्यादा हुआ नहीं है। एक तरह से वो वाईफाई स्विच नेटवर्क की तरह काम करता है। जब आप उसकी ऐप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको ऑप्शन देता है कि आप किस देश के आईपी के थ्रू लॉगिन करना चाहते हैं, ताकि बॉट्स को और इन प्लेटफॉर्म्स को जो भारतीय सरकार द्वारा रेगुलेटेड हैं उनको ऐसा ना लगे कि आप भारत से लॉगिन कर रहे हैं। गौरतलब है कि ये प्लेटफॉर्म्स भारत में ही बैन हैं, बट अगर कोई भारतीय इनको बाहर से यूज़ करना चाहता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब मीट ऑफ द पोटैटो पे चलते हैं, जो मेन खबर है उस पे चलते हैं, वो है ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। आपके सामने चार्ट है बिटकॉइन की डोमिनेंस का, जो कि डेली चार्ट है, और अगर आप देखेंगे बिटकॉइन की डोमिनेंस लॉन्ग टर्म में एक अपवर्ड ट्रैजेक्टरी फॉलो कर रही है, बट अगर शॉर्ट टर्म में हम देखें पिछले करीब करीब 20 दिनों में तो एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके आप जानते हैं कि अक्सर दो तरफा उसका प्रहार हो सकता है। एक तरफा ये कि वो डोमिनेंस नीचे जाएगी, डोमिनेंस नीचे जाने का मतलब है बिटकॉइन काफ़ी अच्छा परफॉर्म, सॉरी इथीरियम और ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। मेरा काफ़ी मानना है कि इस समय बिटकॉइन की डोमिनेंस जो है वो नीचे की तरफ टूटेगी और बावन परसेंट की तरफ उसको सपोर्ट मिलेगा। आप ये लगा लीजिए कि यहाँ पर तिरपन परसेंट से बावन परसेंट जाने का मतलब है कई ऑल्ट कॉइन सौ परसेंट ऊपर जाएंगे। दिस इज हाउ इतना बिटकॉइन बड़ा है, उसका दिल इतना बड़ा है, और ऑल्ट कॉइन्स जो है वो इतने छोटे हैं, उनकी मार्केट कैप इतनी छोटी है कि बिटकॉइन की डोमिनेंस एक परसेंट भी नीचे जाती है तो आपको दर्जनों ऑल्ट कॉइन्स ऐसे मिलेंगे जो सौ परसेंट ऊपर जाएंगे एक हफ्ते के अंदर अंदर। तो अगले हफ्ते मुझे लगता है कि ऑल्ट कॉइन्स के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि बिटकॉइन की डोमिनेंस टूटने वाली है। और अगर आपको खाली बिटकॉइन की डोमिनेंस पर भरोसा नहीं है तो पैरेलली हम ईथ डोमिनेंस भी देखते हैं या फिर ईथ टू बिटकॉइन रेशियो भी देखते हैं। वहां पर सूरत हाल बिल्कुल उल्टा है। अगर आप देखेंगे 0.05 यानी कि पाँच प्रतिशत पर इथीरियम टू बिटकॉइन ने bitcoin market cap is five percent of bitcoin market, Ethereum market cap is five percent of bitcoin market cap पे काफ़ी सपोर्ट लिया है और 0.55 पे उसको रेजिस्टेंस मिली है। बट आपको ये दो हरी ग्रीन कैंडल्स दिखाई दे रही होंगी, ये वो दो दिन है या तीन चार दिन है या हफ्ते हैं, मान लीजिए ये वीकली कैंडल है, जिस समय ऑल्ट कॉइन्स ने चेहरे पिघला देने वाली रैली की थी। आप हिसाब लगा लीजिए कि ईथ टू बिटकॉइन रेशो सिर्फ एक हफ्ते के लिए हल्का सा हरा होता है तो ऑल्ट कॉइन्स को कितना पैसा आता है। That is how simple it is. अगर आप इस बात को समझ लेंगे, बिटकॉइन की डोमिनेंस को और ईथ टू बिटकॉइन रेशो को समझ लेंगे, जो कि सपोर्ट पर है, जो यहाँ से जंप करने वाली है, पंप लेने वाली है, ऊपर जाने वाली है, और अगर वो इतना ऊपर चली जाती है कि वो पॉइंट पॉइंट छः या पॉइंट सात तक चली जाए, पॉइंट जीरो छः यानी छः परसेंट या सात परसेंट तक, आई थिंक सोलाना का प्राइस पाँच सौ डॉलर पार है। अगर ईथ टू बिटकॉइन रेशो 0.06 से 0.07 चला जाता है। आप सोचेंगे इथीरियम का बाकी ऑल्ट कॉइन से क्या लेना देना है? बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, इथीरियम जब पैसा खींचता है बिटकॉइन से तो फिर उसके बाद पैसा फ्लो होना शुरू होता है बाकी ऑल्ट कॉइन्स के अंदर। ये रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा हमारा एक्सपीरियंस है। अगर आपके पास कभी समय हो तो ये चार्ट खुद प्लॉट करके देखिए, आपको बहुत मजा आएगा कि जिस दिन इथीरियम टू बिटकॉइन बढ़ा है, जिन 3-4 दिन बढ़ा है, उस दिन आपके फेवरेट ऑल्ट कॉइन का प्राइस क्या हुआ है। अगर ऐसा कोई उदाहरण आपके पास है तो आप मुझे टाइप करके बताइए, क्योंकि मैं हमेशा विश्वास करता हूँ कि मेरी मत मानिए, अगर आप चीज़ों को अपने हाथ में लेंगे, अगर ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम खोलकर ईथ टू बिटकॉइन देखेंगे और कोई दिन ऑब्जर्व करेंगे हिस्ट्री में जब आपको ईथ, ईथ और बिटकॉइन, ईथ टू बिटकॉइन रेशो ने ब्रेकआउट किया था, और जाके फिर अपने फेवरेट ऑल्ट कॉइन का प्राइस देखिए, आपको विश्वास होना शुरू होगा और फिर आप वेरी मेटिकुलसली फॉलो करना शुरू करेंगे ईथ टू बिटकॉइन रेशो को, जो कि मेरे ख्याल से ऑल्ट कॉइन यूजर्स के लिए सबसे बड़ा रामबाण है। आपके पास ये ज्ञान होना चाहिए। वैसे मैं आपको बताता रहूंगा, अब हमने शुरू किया है तो ETH to bitcoin ratio I will keep covering it and I tell you, जब ये 0.05 से अगर नीचे गिरता है तो भी काफ़ी अच्छी सिनेरियो नहीं है अगर नीचे गिरता है, बट मेरा ख्याल है कि हम यहाँ से ईथ टू बिटकॉइन रेशो ऊपर ही जाता हुआ देखेंगे। और मार्केट बिटकॉइन डोमिनेंस के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है। आज का गिव अवे सवाल, अगर आप नामदेव भाई की तरह पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो पहला नियम तो यह है कि आपको जाकर कमेंट्स में पढ़ना है कि कौन लोग आपकी मदद मांग रहे हैं, कौन लोग आपको, किन लोगों को डाउट है किस चीज़ के बारे में, और अगर आप ज्ञानी हैं तो उनके डाउट्स को कवर कीजिए, सॉल्व कीजिए, उनको डर से निकालिए। और दूसरा एक गिव अवे सवाल हम पूछते हैं जो कि इसी से संबंधित है। मेरा आपसे मा-, पूछना है कि इथीरियम टू बिटकॉइन रेशो का इस समय कड़ा ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल क्या है जो मेरे विचार से टूटना नहीं चाहिए और जहां से हम इवेंचुअली बाउंस करेंगे और वहां पर एक ज़बरदस्त ऑल्ट कॉइन रैली अगले 2-3 हफ्तों में हमें देखने को मिल सकती है। वो इथेरियम टू बिटकॉइन रेशो का सपोर्ट लेवल टाइप कीजिए। अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।